हेलो बच्चा लोग, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Nutrition in Animal का लेक्चर नंबर फाइव। बट पढ़ने से पहले क्या करना है, हमें रिवीजन करनी है। कल के लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था? तो कल के लेक्चर में हमने स्टार्टिंग किए कहाँ से, how does digestion takes place in ruminants. तो डाइजेशन होती कैसे है रूमिनेंट्स के अंदर? तो रूमिनेंट्स होते क्या थे, रूमिनेशन क्या था, और what are the parts of the ruminants. तो पहले थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। रूमिनेंट्स जो हर्बीवोरस होते हैं, हर्बीवोरस कौन होते हैं? जो ग्रासेस खाते हैं। क्लियर हुआ? अब रुमिनेशन क्या होता है? तो देखो, रुमिनेशन एक ऐसी प्रक्रिया है, एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें जितने भी हर्बीवोरस होते हैं, काउ, ऑक्स, गोट, ये सारे अपने ही खाने को या चारा बोलो वो निगल लेते हैं। निगलने के बाद एक बताया था कि कल को खाना मिलेगा कि नहीं, वो इस तरह से क्या करते हैं, खाना को निगल लेते हैं। खाना निगल लेने के बाद वो जब वो फुर्सत में बैठते हैं तो वो क्या करते हैं, अपने र्यूमन के पार्ट से फिर से खाना को बैक ले आते हैं। कहाँ? माउथ में। तो ईसोफेगस को होते हुए, ओसोफेगस को होते हुए वो फिर से खाना माउथ में लाते हैं। अब वो जो खाना आता है वो स्लाइटली ना टूटा रहता है। तो टूटा रहने का मतलब ऑब्वियस सी बात है कि वहाँ पे किसी न किसी ने उस पर अट्रैक्ट किया होगा। तो वहाँ पर सेलुलेज इंजाइम प्रेजेंट होते हैं जो कि सेल्यूलोज पे अटैक करते हैं। Cellulose is the characteristic feature. बताया था कि प्लांट में आपको सेल्यूलोज मिलते हैं, वहीं एनिमल में क्या होते हैं, सेल्यूलोज एब्सेंट होते हैं। तो सेलुलेज एंजाइम सेलुलोज पे एक्ट करके उन्हें ब्रेक डाउन करते हैं कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट में। एक बनाया हुआ था कि सेलुलोज को ब्रेक करने वाले कौन होते हैं, सेलुलेज होते हैं, जिन्होंने ब्रेक कर दिया किसमें, तो कार्बोहाइड्रेट में। तो ये पॉइंट कल आपको क्लियर हुआ था। जैसे ही उसने उस फूड पार्टिकल्स को, कैसे फूड पार्टिकल्स, जो ग्रीन पार्ट है प्लांट के, ग्रीनिश पार्ट, जैसे ही वो टूट गए, टूटने के बाद वो छोटे छोटे लंप के फॉर्म में हो जाते हैं। वो लंप फिर से कड की, एक टर्म लिखाया था कड, फिर से वो कड में आते हैं कहाँ से, brought back to the mouth. Mouth में फिर से उसे च्यूई किया जाता है, सलाइवा के साथ मिक्स किया जाता है, and then again send back to the rumen. Then ruminant, omasum, abomasum, small intestine, large intestine. वहीं आपको क्या बताया था मैंने कि there are four parts in the stomach of ruminant like cow, ox, goat. ठीक है, इसी प्रोसेस को रूमिनेशन कहा गया है। बहुत ही सिंपल वे में आपको पढ़ना समझ में आ गया होगा।
अब देखो, आज के लेक्चर में हम लोग तो Nutrition in Animal पढ़ने वाले हैं। Nutrition in Animal पढ़ने से पहले आपको क्या करना है, लाइक बटन और सब्सक्राइब बटन दबाना है। अब देखो amoeba, पहली बात क्वेश्चन आती है amoeba क्या होते हैं। तो आपके amoeba जो होते हैं प्रोकैरियोटिक के अंदर आते हैं। तो आपका क्वेश्चन होगा मैम प्रोकैरियोटिक क्या होता है, because आपने सेल चैप्टर तो क्लास सिक्स में पढ़ा है, तो आप भूल चुके हो थोड़ा, तो थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं। तो सेल चैप्टर में जब आप पढ़े होगे प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक के बारे में, तो प्रोकैरियोटिक सिंपली क्या होते हैं, जिनके पास आपके प्रिमिटिव टाइप ऑफ न्यूक्लियस होते हैं। मेनली हम लोग कहाँ क्या देखेंगे, प्रोकैरियोटिक को देखेंगे, क्योंकि आपके amoeba, पैरामीशियम सारे किसके अंदर आते हैं, प्रोकैरियोटिक के अंदर आते हैं। प्रो मीन्स प्रिमिटिव, जो बहुत पुराने समय से हो। कैरियोट मीन्स क्या है, न्यूक्लियस। जिनके पास प्रिमिटिव टाइप ऑफ न्यूक्लियस है, that is called as your prokaryotic. Clear हुआ ये टर्म? अब देखो प्रिमिटिव टर्म बोलने का मतलब क्या है कि आपके जो न्यूक्लियस है, दिख रहा है ये न्यूक्लियस, इसके बाहर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं होते हैं। जैसे कि आपका एग्जाम्पल आपका क्या हो गया, amoeba. ये फिगर देखो amoeba का, amoeba में आप क्या देख रहे हो, क्या amoeba के न्यूक्लियस के बाहर आपको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। That's why amoeba comes under the prokaryotic. Clear हुआ? अब देखो amoeba को, amoeba को हम लोग एक और चीज बोलते हैं, वो क्या है, it is called as immortal. Immortal मतलब क्या होता है, आई इमोर्टल मतलब कि जो कभी डेड नहीं करते हैं, जो शाश्वत कहलाते हैं। अब डेड कैसे नहीं करते हैं, तो जस्ट because ये क्या करते हैं, अपनी ही बॉडी को ब्रेक डाउन कर लेते हैं टू डाउटर न्यूक्लियाई में। तो टू डाउटर न्यूक्लियाई में ब्रेक करने के लिए भी इन्हें क्या चाहिए होती है, एनर्जी। वो एनर्जी वो कहाँ से ऑब्टेन करते हैं, कैसे ऑब्टेन करते हैं, और what are the method for getting in the food, वो फूड वो कैसे लेते हैं। तो ये प्रोसीजर पढ़ने के लिए पहले ये सर्कमस्टांसेस समझना पड़ेगा। समझ में आया? जैसे आपके, आपका ही डाइजेस्टिव सिस्टम है, आप जब फूड लेते हो तो आप माउथ से लेते हो, माउथ से कहाँ गया था, याद करो अपना human digestive system in human. तो डाइजेस्टिव सिस्टम इन ह्यूमन में हमने क्या पढ़ा था कि पहले हमने फूड को लिया, फूड को पहले माउथ में च्यूई किया था हमने। च्यूई करने के वक्त सलाइवा से मिक्स किया। सलाइवा से मिक्स करने का कौन-कौन से सलाइवा कहाँ से रिलीज हुए थे? तो सैलिवरी ग्लैंड से हमारा सलाइवा का सिक्रीशन हुआ था। वो सलाइवा हमारे फूड पार्टिकल के साथ मिक्स होकर के टंग क्या करते हैं, उसे बैकवर्ड की ओर ढकेलते हैं, पुश करते हैं, ताकि खाना कहाँ पहुँच जाए, ईसोफेगस में। बट बीच में एक हमारा टीथ का काम आता है। टीथ जो होते हैं आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गए। कैसे? Because mastication का जो काम, चबाने का काम किसने किया था वहाँ पर? टीथ ने किया था। टीथ के पार्ट्स भी बता रखा है आपको कि incisor, canine, premolar and molar are the four types of teeth. Position कहाँ पे है? अगर भूल गए हो तो पिछले लेक्चर में जाना और फिर से पढ़ लेना, because बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको एटलीस्ट खुद के बारे में नॉलेज होनी ही चाहिए। तो वैसे ही amoeba में भी क्या होता है, डाइजेशन ऑफ फूड। तो amoeba में डाइजेशन ऑफ फूड क्या ह्यूमन के जैसा ही होता है? ऑफ कोर्स not, क्योंकि amoeba जो होते हैं आपके प्रोकैरियोटिक होते हैं, वहीं ह्यूमंस क्या होते हैं, यूकैरियोटिक। इसलिए दोनों का डाइजेस्टिव सिस्टम बिल्कुल ही अलग होता है। बट हाँ, प्रोसेस जैसे लाइक पहले वो भी खाना को लेंगे, इंजेक्ट करेंगे, इंजेशन, इंजेक्ट जैसे ही खाना को अंदर लिया, then उसका फिर डाइजेशन होना है। तो सेकेंड प्रोसेस क्या हो जाएगा आपका, डाइजेशन। अब खाना का जैसे डाइजेशन होगा तो फिर खाना कहीं ना कहीं एब्जॉर्ब होगा। Third process will be your absorption. Then your fourth process will be assimilation, कि उस खाने की वजह से आपके जो ब्लड में ट्रांसपोर्टेशन होता है ब्लड के साथ, उस प्रोसेस को बोला गया है assimilation. But some food particles that is not useful, वो कहाँ चले जाते हैं आपके outside of the body, that is called as your egestion. समझ में आया? तो ये जो प्रोसेस जैसे ह्यूमन में रिस्पॉन्सिबल थे, खाना का अंदर जाना, उसका ब्रेकडाउन होना, उससे एनर्जी लेना, उस एनर्जी को यूटिलाइज करना, एंड then जो बचे हुए खाना थे वो बाहर निकालना, तो ये सारे प्रोसेस जो हैं पॉइंट, ये कॉमन आपके amoeba के लिए भी रहेंगे। तो जैसे कि हमारे माउथ, टीथ वहाँ हुआ करते थे, यहाँ पर जो है आपके साइटोप्लाज्म है। अब देखो साइटोप्लाज्म को क्या कहा गया है, सेल्यूलर एरिया। इनके पास कुछ नहीं होता, जैसे कि हमारे पास डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए अलग स्टोमक, रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए ट्रैकियल सिस्टम, ब्रोंकाई, अल्वियोलस, और फिल्टरेशन के लिए किडनी, नेफ्रॉन्स, सोचने के लिए न्यूरॉन्स। इनके पास ऐसा कुछ नहीं होता। जो एक्टिविटीज़ होते हैं, खाना पीना, उनका डाइजेशन होना, उनका एब्जॉर्प्शन होना, सारे के सारे आपके कहाँ होते हैं, साइटोप्लाज्म में होते हैं। समझ में आया? That's why it is called as cellular arena, यानी कि सेल का जो एरिया है।
Next one is your contractile vacuole. Next आपका क्या है? कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल। कॉन्ट्रैक्ट करना मतलब कि वैक्यूल। देखो वैक्यूल क्या होता है, बताया था आपको कि ह्यूमन के केस में क्या होते हैं, ह्यूमन बहुत ही एलाबोरेट मल्टी सेलुलर के अंदर आते हैं, उनके पास हर एक काम करने के लिए अलग-अलग सेल्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। बट जैसे जैसे छोटे ऑर्गेनिज्म होते हैं लाइक प्रोकैरियोट्स, विभिन्न प्लांट्स, उनके पास क्या होते हैं, वे, वे फंक्शन प्रेजेंट नहीं होते हैं। तो वैक्यूल क्या करते हैं, उनके पास सेलुलर सैप होता है जिसके वजह से वो क्या करते हैं, डाइजेशन में हेल्प करते हैं। समझ में आया? अब देखो न्यूक्लियस की बात की जाए तो न्यूक्लियस की तो बोलो मत, जैसे हमारे बॉडी में हमारा नर्वस सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है रेगुलेशन के लिए, वैसे ही न्यूक्लियस बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है किसमें, amoeba में। Because जितने भी फंक्शंस आप देख रहे हो कि फूड वैक्यूल क्या कर रहे हैं, फूड का डाइजेशन कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, तो स्यूडोपोडिया को डेवलप करके, साइटोप्लाज्म एरिया है, इवन सेल मेम्ब्रेन का क्या काम है, तो ऑल द फंक्शंस जितने भी हैं सब कंट्रोल कौन कर रहा है, एक सिंगल न्यूक्लियस। That's why आपके जो amoeba होते हैं वो आपके किस में आते हैं, यूनिसेलुलर। समझ में आया किसके अंदर आते हैं, यूनिसेलुलर आपके अंदर आपके क्या आते हैं, amoeba आते हैं। ये पॉइंट क्लियर हो गया। नेक्स्ट पॉइंट अब देखो, अब amoeba के बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं। Feeding and digestion in amoeba, ये ये पॉइंट है आपका एनसीईआरटी का पॉइंट है। अभी से एनसीईआरटी डाल रीड करने की हैबिट डालना पड़ेगी। ये देखो, amoeba is a microscopic single celled organism. Microscopic single celled, अभी जस्ट बताई हूँ, जो माइक्रोस्कोप के अंदर विजुअल होंगे उन्हीं को क्या बोला जाता है, माइक्रोस्कोपिक। समझ में आया? सिंगल सेल्ड, सिंगल सेल्ड का मतलब कि जो सिंगल सेल कंट्रोल करते हैं होल एक्टिविटीज, मतलब कि क्या कहने का मतलब है, all the activities are carried out by a single cell is called as unicellular. और इसको क्या बोलते हैं हम लोग एग्जाम्पल में, amoeba. अब देखो next point, it is found in pond wat-, pond water. Amoeba के पास देखो क्या क्या होते हैं, सेल मेम्ब्रेन होते हैं, ए राउंडेड डेंस न्यूक्लियस दिख रहा है, वैक्यूल होते हैं। वैक्यूल कैसे होते हैं, स्मॉल होते हैं, बबल लाइक होते हैं। ये देखो पीछे यहाँ पे आपको फूड वैक्यूल दिख रहा है, छोटे छोटे बबल लाइक स्ट्रक्चर, तो याद करने में दिक्कत नहीं होगी कि वैक्यूल क्या होते हैं। तो वैक्यूल क्या होते हैं आपके राउंड स्ट्रक्चर, कैसे बबल लाइक स्ट्रक्चर। ये भी लाइन आपकी एनसीईआरटी में दी हुई है, ठीक है, कुछ भी ज़्यादा नहीं है, कुछ भी कम नहीं है, परफेक्ट है। एनसीईआरटी खोलो, एक बार मैच करो कि हाँ मैम ने क्या पढ़ाया है, क्या ये कंटेंट हमारे बुक में है। नेक्स्ट is your vacuole हो गया, देयर प्रीडेशन और द, अब देखो उनके पास जो मोड ऑफ प्रीडेशन होता है वो आपका फैगोसाइटोसिस होता है। और फैगोसाइटोसिस क्या होता है? जब खाना को सीधा के सीधा इनगल्फ कर लिया जाता है उसे क्या बोलते हैं? फैगोसाइटोसिस। डब देखो यहाँ पे क्या होता है, डाइजेशन। मानो कि कोई फूड आया, इसे कहाँ, ये यहाँ पे आए, वैसे ही स्यूडोपोडिया का डेवलपमेंट होता है और ये खाना को अंदर ले लेते हैं। इस प्रोसेस को फैगोसाइटोसिस बोलते हैं। अब ये अंदर लेने के बाद अंदर ही अंदर डाइजेशन होता है, बाहर कुछ नहीं हो रहा है। तो इनका डाइजेशन का मोड इंट्रासेलुलर हुआ कि एक्स्ट्रा सेलुलर? इंट्रासेलुलर मतलब कि inside the cell, extra cellular मतलब आउटसाइड the cell. तो बाहर कुछ हुआ नहीं, मतलब कि अंदर हो रहे हैं। That's why their mode of nutrition is called as intracellular, inside the cell. अब देखो Digestion in Amoeba, अभी आगे ही पॉइंट में बोला है मैंने, जस्ट दस लाइन पहले ही बोला होगा कि क्या होते हैं हमारे बॉडी में डाइजेशन। पहले डाइजेशन, पहले क्या होता है ingestion, then digestion, then absorption. Fourth point is your assimilation and the fifth point is your egestion. तो ये फिफ्थ पॉइंट को ह्यूमन का उठा करके बस Amoeba में डाल देना है। Amoeba के केस में भी क्या होता है, ये पॉइंट देखो, अब ये आपका Amoeba का फिगर है। Amoeba जो होते हैं कोई शेप नहीं होता है इधर इनका। अब ये नहीं आना चाहिए मैम पीछे आपने ऐसा Amoeba बनाया, यहाँ इस स्लाइड में ऐसा Amoeba है, आगे के स्लाइड में अभी Amoeba का शेप ही चेंज कर दिया आपने। तो बस एक रफ डायग्राम बना दो, that is your Amoeba. अब देखो फूड पार्टिकल को Amoeba को खाना है तो वो कैसे खाएँगे? Amoeba के पास तो हाथ हो नहीं रहे हैं, तो उनके पास क्या होता है ना, एक इमेजिनरी आप बोल सकते हो फॉल्स, वो अपने बॉडी को ही ऐसा मोड़ मारते हैं, मोड़ मार करके फूड को अंदर ले लेते हैं। फैगोसाइटोसिस, जो भी जस्ट बोली हूँ, फैगोसाइटोसिस, खाना को उसने अंदर ले लिया। जैसे ही उसने खाना को अंदर लिया, देखो नेक्स्ट प्रोसेस बी वाला प्रोसेस, स्यूडोपोडिया की हेल्प से। स्यूडोपोडिया क्या थे? जिनके pseudo means false, podia means appendages बोलो या फिट बोलो।
स्यूडोपोडिया की मदद से उन्होंने खाना को कहाँ ले लिया? अंदर ले लिया। अब अंदर में क्या प्रेजेंट थे? फूड वैक्यूल। अभी जस्ट बताई हूँ फूड वैक्यूल क्या होते हैं? Bubble like structure that is responsible for digestion of food. Then fourth process क्या हुआ? आपका अंदर डाइजेशन हो गया। अब उन्हें क्या होना है? एब्जॉर्ब होना है। तो वो अंदर एब्जॉर्ब होंगे। अंदर एब्जॉर्ब होने के बाद उनको ब्लड में जाना है, यानी कि assimilate. And the last process is your egestion. ठीक रहा है? अब थोड़ा पढ़ लेते हैं इंजेशन में क्या होता है।
इन इनसाइड, ठीक है। In this process in which food is taken inside the body by developing pseudopodia. अब देखो, बाय डेवलपिंग स्यूडोपोडिया, क्योंकि कोई खाना आके इन्हें खिलाएगा तो नहीं, क्योंकि ये माइक्रोस्कोपिक होते हैं, कोई इतनी इससे तो दया दृष्टि दिखाने से रहा नहीं कि हाँ चलो मैं तुम्हें खिला देता हूँ। तो ये खुद से अपना क्या करते हैं, स्यूडोपोडिया का डेवलपमेंट करते हैं। स्यूडोपोडिया डेवलप करके ये खाना को इनसाइड लेते हैं। क्लियर हुआ?
स्यूडोपोडिया होते क्या है? खुद के बॉडी से ही एक दो अपेंडेजेस बाहर निकल जाते हैं, उन्हें क्या बोला गया है? Pseudopodia. Pseudopodia is one or more finger like projection. It is used for capture and movement of the prey. मतलब कि amoeba यहाँ से वहाँ मूव कर रहे हैं तो स्यूडोपोडिया की हेल्प से कर, कर, करेंगे। ठीक है। अब इनगल्फिंग भी एक टर्म आता है कि वो डायरेक्टली क्या कर लेते हैं, इनगल्फ कर जाते हैं। तो आपके बुक में इनगल्फिंग वर्ड लिखा होगा, उससे भी बेहतर वर्ड क्या है, फैगोसाइटोसिस। क्लियर हुआ? जैसे ही वो खाना अंदर लेंगे फिर उनका क्या होना है, डाइजेशन। डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, फूड वैक्यूल। फूड वैक्यूल का कैसा होते हैं, तो यहाँ पर बबल के फॉर्म में होते हैं। Digestion of food starts in the food vacuole. ये point clear. As food vacuole contain digestive enzyme, it starts breaking down into simpler substances. पीछे फिगर में दिखाई थी अभी, ये रहा आपका फूड वैक्यूल। एग्जाम में फिगर बहुत ही बड़ा बनाएंगे और अच्छे से लिखेंगे। Next point is your absorption. खाना पच गया, खाना को अब्जॉर्ब होना है, तो the digested food get absorbed in the body. Fourth one is your assimilation. After digestion the absorb food are used for. अब देखो, अब हमने खाना खा लिया, मैं रेगुलर खा रही हूँ, तो खाने का उसका एनर्जी यूज कहाँ होना है? आइदर आप बहुत ज़्यादा पढ़ लोगे या फिर mechanical activities, running, horsing, riding, ये सब जो है, तो वहाँ हम लोग का कहीं ना कहीं फूड जो हम लोग लेते हैं वो कंज्यूम होता है, इसका यूटिलाइजेशन होना ही है।
वैसे ही amoeba में होता है। Amoeba में मैं क्या बताया अभी आपको कि amoeba का कोई भी रेगुलर शेप नहीं होते हैं, तो उनमें क्या होता है, वो अपनी ही बॉडी को स्प्लिट कर देते हैं दो भाग में, that is called as your daughter nuclei. तो यानी कि ये जो मल्टीप्लिकेशन वर्ड यहाँ पर दिया रखा है, तो मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, when amoeba breaks its body into two daughter nuclei और बोले तो two daughter cell, it is called as multiplication. Amoeba में भी दो तरह के होते हैं, ये आपको हायर क्लासेस में पढ़ना है, that is binary fission and multiple fission. अब देखो इजेशन, द इजेशन में क्या होता है, जो फूड यूजफुल नहीं है, वेस्ट मटेरियल है, तो वो क्या होता है अपने बॉडी से बाहर निकल जाते हैं। यहाँ पर तो समझ में आ गया कि एब्जॉर्प्शन हुआ था तो एब्जॉर्ब हो गया, बट आपके लिए होमवर्क ये रहा, सोचो कि ह्यूमन में इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन कैसे हुआ था, क्योंकि सबसे ज़्यादा एब्जॉर्प्शन तो आपका ह्यूमन के भी, ह्यूमन बीइंग के केस में स्मॉल इंटेस्टाइन में हुआ था। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में ऐसा क्या स्पेशल फीचर था जिसके वजह से आपका एब्जॉर्प्शन हो गया था? तो ये आप सोचना, याद नहीं आए पिछला लेक्चर देखना और इस क्वेश्चन को अच्छे से कर लेना।